CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
नाराज़ इसलिए हुए कि मतलब वहाँ मतलब सात सीट मिल रही थी, यहाँ उसने दो सीट ली हैं जयंत जी ने, तो इस वजह से भी नाराज़ हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उससे क्या हो रहा है, यहाँ नुकसान हमारा दस हज़ार रुपये बीए का हो रहा है, वो दो हज़ार रुपये तीन महीने बाद आते हैं, उससे क्या हो रहा है।
हम्म।
वहाँ तो मनु मतलब किसान मांगू किसान जहाँ वोट देगा वहाँ वोट देंगे हम तो।
इतनी भुखमरी पे है किसान, जब सरकार इसकी व्यवस्था नहीं करेगी तो किसान जाएगा कहाँ?
हम्म। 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 हम्म।
इस वजह से किसान सख्त नाराज़ सरकार से। क्या ही कह रहे हैं, दुगनी है जाएगा, हम भी कह रहे हैं डेढ़ गुनी है जाए, हमारी मूल्य दिलवा दें, दुगनी मत करो, जो किसान की मूल्य है बाजू वही मिल जाए हमें।
हम्म।
अब हम पे तो एक रात को तो एक भैंस के संग तुड़वा दी है बेचारन रोज हम तो मक्का की तरह रखा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वैसे कह रहे थे बहुत कड़क है, पेपर लीक नहीं हो सकता है, योगी जी का राज है, फिर भी पेपर लीक हो गया और हमारे पैसे गए।
हम्म। हम्म।
जिस दिन लाठी पड़ी उन पे बूलगढ़ी कांड में
हम्म। वो तो आप ही के जिले में पड़ी है लाठी।
पड़ी है कि ना पड़ी, जब उन्हें अक्सर क्यों नहीं नजर आया।
हाँ जी। CCA में आपका स्वागत है। अपने चुनावी सफ़र में अब हम अपने तीसरे चरण की तरफ आ चुके हैं। दूसरे चरण का मतदान भी अब ख़त्म हो चुका है। हम अभी हाथरस लोकसभा में हैं। ये एक एससी रिजर्व सीट है। यहाँ भाजपा के जो प्रत्याशी हैं वो हैं अनूप वाल्मीकि जी, सपा के जो प्रत्याशी हैं वो है जसवीर वाल्मीकि जी और बसपा से जो उम्मीदवार हैं वो हैं हेम बाबू जी, हेम बाबू धनकर जी। अभी हम Kunwarpur गांव में हैं। ये मुख्य रूप से एक जाट बहुल गांव है। लगभग यहाँ पर एक लाख के करीब यहाँ पर इस लोकसभा में जाट मतदाता हैं। आइए थोड़ा यहाँ के जो चौधरी समाज है, जाट समाज है, समझने की कोशिश करते हैं कि इस बार लोकसभा में क्या रुझान है, कौन से मुद्दे यहाँ पर प्रभावित करते हैं। याद रखिए, जैसे जैसे अब हम पश्चिम यूपी की वहाँ जो खड़ी बोली इलाके थे वहाँ से निकलकर अब हम ब्रज इलाकों में आ चुके हैं। ब्रज बोली के इलाकों में गन्ने के यहाँ पर फसल नहीं दिखेगी, यहाँ पर आलू की ज़्यादा फसल होती है, आलू और चावल की, धान की। बहुत सारे मतलब बोली में भी, संस्कृति में भी काफ़ी फ़र्क आपको नज़र आएगा वहाँ की गन्ना बेल्ट से। जी राम राम जी, क्या नाम हुआ जी आपका?
राम कुमार।
मैं पकड़ लेता हूँ, कोई नहीं, आप अपनी बात रखिए। राम कुमार जी बताइए, आप किसान हैं?
हाँ जी, किसान है।
किसान हैं। तो ये बताइए, दस साल हो गए अब लगभग इस सरकार को, किसानों के लिए कैसी रही है?
कोई फ़ायदा नहीं हुआ किसानों को, नुकसान ही हो रहा है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
सबसे पहले तो गाय बाजार हमारे खेतों में इतना नुकसान कर रहे हैं, उसका कोई जायज़ा नहीं है।
हम्म। आवारा पशु जो।
आवारा पशु।
हम्म।
और मतलब वैसे तो हमारा गांव आरएलडी का था,
हम्म।
पर लेकिन ये गठबंधन होने के कारण अब सपा में वोट देंगे।
सपा की तरफ रुझान जा रहा है।
हाँ रुझान ज़्यादा है।
ये बताइए, उधर भी हम लोग कई जाट समाज के लोगों से बातचीत होती थी वहाँ, जो गन्ना बेल्ट है जाट पश्चिम यूपी का, उधर काफ़ी नाराज़गी थी।
जी।
कभी मतलब कुछ लोग खुश भी थे, लेकिन कई सारे किसान, जाट किसान जो थे वो बहुत नाराज़ भी थे इस गठबंधन से। आप भी क्या उसी तरह से नाराज़ आपकी बातों से जो आप कह रहे हैं कि भाई गठबंधन की वजह से लोग इधर आ गए हैं?
हाँ इसी वजह से नाराज़ यहाँ भी हैं थोड़े बहुत लोग और कुछ बीजेपी में है भी लेकिन नाराज़ ज़्यादा हैं।
हम्म। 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 नाराज़ क्यों हुए लेकिन इस गठबंधन से?
नाराज़ इसलिए हुए कि मतलब वहाँ मतलब सात सीट मिल रही थी यहाँ उसने दो सीट ली हैं जयंत जी ने तो इस वजह से भी नाराज़ हैं।
हम्म। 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 आप कह रहे हैं कि किसानों का बहुत इस पाँच दस सालों में नुकसान रहा है। ये बताइए कि मोदी जी तो कहते हैं कि मैं तो भाई पाँच सौ रुपये महीना किसान सम्मान निधि देता हूँ और ये सब जो बोलते हैं, उसके बारे में क्या कहना है आपका?
उससे क्या हो रहा है यहाँ नुकसान हमारा दस हज़ार रुपये बीए का हो रहा है वो दो हज़ार रुपये तीन महीने बाद आते हैं उससे क्या हो रहा है?
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भरपाई हो रही है हमारी?
और लागत भी क्या बढ़ रही, पाँच सौ रुपये से जो बढ़ती हुई लागत है उसका कितना फ़ायदा है?
हाँ वो बहुत महँगाई है।
हम्म।
खाद कितना था और कितना महँगा है अब।
हम्म। उसका तो कट्टा भी अब चालीस किलो हो गया है ना?
हाँ चालीस किलो कट्टा हो गया यूरिया का पहले पचास किलो का था पैसा उतना ही है।
हम्म। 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 हम्म।
तो महँगाई नहीं है महँगाई है बीजेपी सरकार में।
हम्म। हम्म।
तो किसान इसलिए मतलब घाटे में ही है।
तो आप सपा की तरफ सोच रहे हैं बसपा की तरफ, आप कहाँ सोच रहे हैं फिर?
हम तो सपा की तरफ़ सोच रहे हैं बसपा नहीं।
बसपा नहीं, जसवीर जी की तरफ सोच रहे हैं।
हाँ जी।
लेकिन ऐसा क्यों, मतलब क्योंकि दूसरे नंबर पर तो पिछली बार बसपा आई थी, तो आप लोग का सपा की तरफ क्यों ज़्यादा, आपका सपा की तरफ क्यों ज़्यादा रुझान है?
बसपा तो हमने पहले से भी नहीं दिया है।
अच्छा, बसपा पहले से भी नहीं।
हाँ हमारे गाँव में ही नहीं है बसपा तो पहले से ही नहीं है।
अच्छा, है ही नहीं।
हाँ सपा और मतलब आरएलडी थी पहले।
ठीक है, ठीक। अच्छा अच्छा, तो अब आपका रुझान फिर इसलिए आरएलडी पर जा रहा है, मतलब सपा पर जा रहा है।
इससे पहले। हाँ आरएलडी पर। सपा पर जा रहा है।
जी साहब, आपका क्या नाम हुआ?
अशोक।
अशोक जी, आप किसान हैं आप भी? हाँ जी। तो आपको भी क्या किसानी इस खेती से वही नुकसान ऐसा आपको लगता है या अच्छे लगे हैं दस साल?
नुकसान तो हो रहा है नुकसान तो है का रहा है हो का रहा है।
हम्म। आवारा पशु से भी परेशानी है? हम्म। तो बताइए क्या आप सोच रहे हैं इस चुनाव में, किस तरफ जाइएगा?
जनाब मेरा तो कमल का फूल है कमल का फूल।
हाँ, कमल का फूल। क्यों कमल का फूल पसंद आ रहा?
कमल फूल पसंद आया आर एल मिल गया इसमें आर एल मिल मिल गया है।
हाँ, आरएलडी मिल गया उधर, ठीक है। तो जैसे अपना नाम क्या बताया, राम कुमार जी जैसे नाराज़ हैं कि भी आरएलडी को उधर नहीं जाना चाहिए था, आपको वो नाराज़गी नहीं है, आप चौधरी साहब के साथ ही जाएंगे, मतलब
राम कुमार।
नहीं हम तो आर एल में जाएँगे।
आरएलडी में जाएंगे। तो अब सिंबल नहीं है तो आप फूल पर जाएंगे उनकी वजह से।
आर एल में।
आरएलडी तो लड़ नहीं रही ना, सिंबल नहीं है ना नलके का, फूल पे जहां आरएलडी जाएगी आप उनके साथ हैं।
हाँ फूल पे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
फूल फूल।
वैसे इस गठबंधन से आप खुश थे, नाराज थे?
नारस को
खुश हैं आप, ठीक है। तो चलिए, मत बटा हुआ है, एक तरफ बहुत नाराज़ हैं गठबंधन से, एक तरफ खुश हैं। आइए और लोगों से भी बात करते हैं। इधर हमारे और कुछ साथी बैठे हैं। जी नमस्कार। नमस्कार जी, क्या नाम हुआ आपका?
मान सिंह नाम सर।
हाँ जी, मान सिंह जी।
मान सिंह नाम।
मान सिंह जी, क्या किसान हैं आप भी?
हाँ किसान है।
किसान हैं। आप बताइए, आपके क्या अनुभव रहे हैं दस सालों में?
कछु ना है मतलब कमा रहे हैं खा रहे हैं और का
हम्म तो मोदी जी जो बोले थे कि किसानों का मैं वेतन दुगना करवा दूंगा पाँच, उसका कुछ असर दिख रहा है ज़मीन पर?
हमें तो कछु ना मिले अभी तक।
नहीं दिख रहा, कछु नहीं दिख रहा।
मजदूरी कर रहे हैं और खा रहे हैं।
मजदूरी कर रहे हो खैर। चलिए बताइए, यहाँ चौधरी समाज काफ़ी सारा तो रालोद की तरफ होता था, लेकिन चौधरी साहब ने, चौधरी जयंत सिंह ने तो फिर गठबंधन अब भाजपा के साथ कर दिया, तो आपको क्या उससे ठीक लग रहा है या बुरा लग रहा है?
बुरा लग रहा है।
बुरा लग रहा है। अच्छा, तो कहाँ वोट कहाँ देने की सोच रहे हो इस बार?
वोट तो आर एल डी देना चाहते हैं हम।
हम्म आरएलडी का तो जैसे वो भी कह रहे थे आरएलडी दे रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं अब नलका का तो सिंबल है नहीं, वो कह रहे हैं हम तो खुश नहीं है गठबंधन से, वो कह रहे थे कि सपा में जाएंगे, दूसरे कह रहे थे भाजपा में जाएंगे। आपका क्या मन है?
मतलब हमारा तो मन मतलब किसान मांगू किसान जहाँ वोट देगा वहाँ वोट देंगे हम तो।
आपने मन नहीं बनाया अभी?
नहीं नहीं हमारा मन वही है नल।
नल तो है नहीं ना इधर, वही तो हम पूछ रहे हैं। नल तो है नहीं, अब तो या आपको फूल में या हाथी में या साइकिल में चुनना पड़ेगा इधर।
तो वोट तो हमें फिर फूले देंगे।
फूल देंगे जहाँ चौधरी साहब जाएंगे, लेकिन आप कह रहे हैं कि गठबंधन से आप खुश नहीं थे।
और तो खुश जो आया था कछु कर ही ना रहे हमारे संग में।
हम्म
क्या कर रहे बता।
नहीं तो आप कह रहे हैं कुछ कर नहीं रहे, लेकिन फिर भी आप कह रहे हैं फूल पर जाएंगे, उसका क्या कारण है?
जो सब डालेंगे तो हम डालेंगे और का वोट बेकार करते हैं बताओ।
अच्छा, नहीं तो सब तो नहीं डाल रहे ना, वो तो कह रहे हैं कि हम सपा पर जाएंगे।
तो वो सपा पे जाओ वहाँ मन वहाँ देंगे साइकिलें दे दें फूले दे दें हमें क्या है।
अच्छा, आप देखेंगे बाकी सब काम वोट कर रहे हैं, आप उस हिसाब से जाएंगे।
हाँ।
चलो ठीक है, चलिए। आपका नाम क्या हुआ जी?
मोहन है मेरा।
मोहन जी। मोहन जी, आप भी किसान हैं? बताइए, क्या सवाल तो आपने सुन लिए हैं सबसे जो पूछे हैं, क्या आपका मन कर रहा है इस बार चुनाव में?
चुनाव तो देखो अब ऐसा है कि आर डी मिल गई है।
हम्म
तो जात नाराज़ तो बहुत हुए हैं पर अब ऐसा है कि वोट तो डालना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म, किधर डालना पड़ेगा?
अब ये नल चला गया तो बीजेपी में जाएँगे फिर क्या करें।
तो फूल फूल पर जाना होगा, लेकिन आप खुश नहीं हैं इस गठबंधन से?
वैसे कुछ नहीं है कैसे कि वहाँ सात सीट मिली थी यहाँ सिर्फ दो ही सीट मिली है।
हम्म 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 हम्म
इससे फ़र्क पड़ा है बहुत। किसान नाराज़ भी हैं। और सरकार।
किसान इसी वजह से नाराज़गी में है।
हम्म
दो सीट ली है इनने पैसे तो किसान कुछ था सपा में घुसो और बीजेपी में मतलब सीट कम ले इसी वजह से नाराज़ है किसान।
हाँ जी। हम्म। हम्म। किसान नाराज़ है इस वजह से, तो इसलिए अलग। लेकिन वो नाराज़गी क्या वोटों में व्यक्त होगी? आप तो कह रहे हैं, लेकिन कुछ लोग तो कह रहे हैं मजबूरी में जाना पड़ेगा भाजपा में।
ये तो अपना अपना मत है, कहीं भी दे सकता है।
मैं वही पूछ रहा हूँ, लेकिन आपको लग रहा है कि वो नाराज़गी वोटों में व्यक्त होगी या नहीं होगी?
होगी होगी।
कुछ होगी। ठीक है, चलिए आपसे भी नमस्कार।
प्रधान जी से बात करवाओ।
अरे प्रधान जी नमस्कार, अभी आपके घर भी आए थे, आप थे नहीं शायद उससे।
अच्छा जी जी।
जी गांव के प्रधान जी हैं। प्रधान जी थोड़ा सा अपना एक बार परिचय दे दीजिए।
मेरा साहब विजयपाल सिंह है, पत्नी मेरी प्रधान है, मैं प्रधान पति हूँ।
हम्म। अच्छा, तो आप पति प्रधान हैं, ठीक है, प्रधानपति हैं। प्रधान जी ये बताइए फिर, अभी तो चुनाव आ रहा है और इधर अगर मैं गलत नहीं हूँ यहाँ के आसपास के जो चौधरी गांव हैं, लोकदल पर सबका मत होता था एक समय पर, लेकिन अब गठबंधन तो अलग तरीके से बन गया है, तो बताइए क्या इस बार सोच रहे हैं?
देखो, बेरोजगारी और महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है हमारे यहाँ।
हम्म।
गाय का प्रकोप इतना है कि किसान अपनी फसल नहीं बचा पा रहा है।
हम्म।
इतनी भुखमरी पे है किसान, जब सरकार इसकी व्यवस्था नहीं करेगी तो किसान जाएगा कहाँ?
हम्म। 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 हम्म।
इस वजह से किसान सख्त नाराज़ है सरकार से।
हम्म।
बालक कोई लग रहा नहीं, नौकरी का वो मिल रही नहीं, बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
और जो सरकार बेरोजगारी हटावेगी, महंगाई कम करेगी, उसी हिसाब से वोट करेंगे।
हाँ। हम्म। तो ये बताइए, अगर आप सरकार से इतने नाराज़ हैं और जयंत जी तो फिर अपना गठबंधन उधर ले गए, सरकार जिससे आप नाराज़ हैं, तो आपका उस गठबंधन पर क्या कहना है?
गठबंधन जयंत जी चले गए, कोई ये थोड़ी है सभी चले गए हों।
हम्म। हम्म।
दस परसेंट वोट ले जाएंगे, बीस परसेंट ले जाएंगे और इससे ज़्यादा वोट नहीं जा पाएगा उनमें।
तो चलिए आप बताइए फिर आप कहाँ जाने की सोच रहे हैं?
हम तो सब साइकिल में जाएंगे।
साइकिल पर जाएंगे।
हम्म।
अच्छा अच्छा, एक चीज़ बताइए, आप भी किसान ही हैं प्रधान जी, यहाँ पर किसानों की जो स्थिति है वो थोड़ा सा मतलब जहाँ गन्ना बेल्ट है पश्चिमी, वहाँ से तो काफ़ी फ़र्क है, है ना? वहाँ की तो मतलब गन्ने का रेट उनको एक अलग मिलता है, आलू का तो खैर उस तरह का भाव नहीं मिल पाता।
अलग मिलता है।
तो यहाँ जो थोड़ी कम समृद्धि है किसानों में, उनमें क्या ज़्यादा नाराज़गी है? क्योंकि वहाँ के किसानों ने तो बड़े बड़े आंदोलन भी किए हैं, यहाँ पर किसान क्या उस आंदोलन से जुड़े थे या उस तरीके से नहीं जुड़ पाए जो?
जुड़े हुए हैं कछु लोग जुड़े हुए हैं और जुड़े हुए रहे, पर किसान गाय बाजार से ज़्यादा सख्त नाराज़ है।
हम्म। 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 आवारा पशु जो घूम रहे हैं।
किसान आवारा पशुओं से छुट्टा पशु किसी फसल की का पाँच बीघा खेत हो चाहे पाँच दाने ना है ये कंडीशन है।
हम्म। हम्म।
अगर पाँच बीघा खेता खाएगा तो वो खावे का बताओ।
हम्म। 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 तो ये बताइए, इस बार सपा की तरफ आप जाने की सोच रहे हैं, क्या आपको लग रहा है, आप कह रहे हैं कि जाट समाज भी ज़्यादातर चौधरी समाज उधर ही जाएगा, क्या ऐसा मतलब अगर चौधरी जयंत जी आएँ आप लोगों से अपील करें कि नहीं इधर नहीं भाजपा पर जाओ उधर गठबंधन है तो क्या उसका असर होगा?
नहीं देखो असर तो जयंत जी आएँगे तो थोड़ा असर तो होगा पर लेकिन वो असर नहीं रहेगा।
हम्म। पहले वाला नहीं है।
पहले वाला असर नहीं है।
हम्म।
जैसे अलीगढ़ है अलीगढ़ में जाटों पर कोई असर नहीं है।
हम्म।
जयंत जी आ जाए तो असर नहीं है।
हम्म। अलीगढ़ तो हम सुने हैं कि वहाँ तो जाट काफ़ी हद तक मतलब
जाटी काफ़ी एक एक सूत में वोट है साइकिल पर।
साइकिल पर इस बार। हम्म। तो ये बताइए लेकिन मोदी जी कह रहे हैं कि मैं किसान सम्मान निधि पाँच सौ रुपये दे रहा हूँ मैंने किसानों की आय दुगनी कर दूंगा आने वाले सालों पर उस पर क्या कहना है आप?
अभी तो बचेगा
देखो दुगुनी कहूँ भाई हो तो तुम वो बताओ क्या ही कह रहे हैं दुगुनी है जाएगा हम भी कह रहे हैं डेढ़ गुनी है जाए हमारी मूल्य दिलवा दें।
हम्म।
दुगुनी मत करो जो किसान की मूल्य है बाजू वही मिल जाए हमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो फ़सल है हमारी पैदावार है लगे छुट्टा पशु छुटकारा मिल जाए तो
भाई हम
हम्म।
हमें कोई आवश्यकता ही नहीं।
हम्म। हम्म।
भाई तुम हमारो हमें दे दो हम तुम्हारा थोड़ी मांग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हमारी फ़सल है बचाएगी गाय बाज़ार से बचवा दो हम तो खुद ही कर लेंगे फिर।
मतलब वो पाँच सौ रुपये महीने की ज़रूरत नहीं है किसान सम्मान निधि की आपको हम्म, आप आवारा पशु ही हटा दें।
कोई ज़रूरत नहीं। आवारा पशु हटा दें हमें कोई ज़रूरत नहीं। जाए बेशक बंद कर लें आवारा पशु हटा दें।
हम्म। अच्छा चलिए एक चीज़ बताइए जो गन्ना बेल्ट है उधर पश्चिम यूपी में वहाँ पर तो बहुत असर हुआ था ये जो ख़ास कर कि मतलब किसानों में जाट किसानों में और औरों में भी काफ़ी एक इसकी नाराज़गी हुई थी ये जो महिला पहलवानों का जो आंदोलन हुआ था और उसमें काफ़ी बुरी तरीके से उनके साथ व्यवहार भी हुआ पुलिस ने तो उसका गुस्सा यहाँ भी है क्या?
हाँ यहाँ भी है।
यहाँ बिल्कुल है।
हम्म है जी।
है।
बिल्कुल है।
है जी बिल्कुल है।
हम्म हम्म हम्म
यहाँ तो सबसे ज़्यादा है। और एक बात और कहूँ मैं मीडिया से
हम्म
कि जो मोदी सरकार जो राशन दे रही का है उसमें सबसे बड़ा भ्रष्टाचार चल रहा है हर जगह।
हम्म।
पाँच किलो में चार किलो क्लियर मिल लो हर जगह।
सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है ये मोदी सरकार का।
सबसे बड़ा भ्रष्टाचार यही है।
ये जो पाँच किलो मुफ़्त राशन।
हाँ चार किलो मिल रहा है।
पाँच किलो में चार किलो और खुली छूट चल रही है।
अच्छा।
प्रधान कह लो एस डी एम कह लो तो शिकायत कर लो।
चाहे कुछ कोई कह ले उनके यहाँ मतलब जो चोरी को कोई ठिकाना ना है।
अच्छा इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार उसमें
हाँ जी।
इतना भ्रष्टाचार है।
चल रहा है। चलिए ताऊ आप भी बैठे हैं बताइए। राम राम जी।
सही है कि जैसे कहते वो पहले वैसी जी।
मैं पकड़ लेता हूँ कोई नहीं आप आराम से अपनी बात रखिए।
हाँ सही है जी गलत ना है सही बिल्कुल सही चल रही है। पाँच किलो में चार किलो मिल रहा और पशु ने बस तुम जानते वो कितने कर ले पशु तो रुक ही ना रहे।
हम्म। हम्म हम्म
अब हम पे तो एक रात को तो एक भैंस के संग तुड़वा दी है बेजान रोज हम तो मक्का की तरह रखा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
अब ना भी खाना ना खा पाए ये कंडीशन है।
रात को तीन तीन चार चार बजे तक जानो आनो खेतन में।
खुद के पशु को चारों ना मतलब रहने रे आवारा पशु।
कोई कोई सवाल ही ना।
हम्म। चलिए ये बताइए फिर ताऊ आपने तो बड़ी सारी सरकारें देख ली हैं पिछले वर्षों में बहुत सारी सरकारें आई हैं कांग्रेस की सपा की बसपा की यहाँ पर फिर भाई गठजोड़ की बहुत सारी केंद्र में भी सरकारें देखी फिर भाजपा की भी देखी।
हाँ सही आई ऐसा अत्याचार जो गई गाय भैंस को चलो ऐसा अत्याचार कभी नहीं चलो।
तो ये ये सरकार बाकी सरकारों के जो दस साल आपने इस सरकार भी देख ली बाकी सरकारों के मुकाबले ये वाली कैसी है?
वैसे तो विदेश की नीति तो सही चली है जिनकी, मगर गाय भैंस बेचारना पे जिनकी कोई कीमत ना है।
कोई नहीं ठीक। तो कहाँ सोच रहे हैं इस बार वोट देने का, कहाँ सोच रहे हैं?
वोट देवे को हमारा विचार तो ये है जी लल्लू कह रहा जिनसे छुटकारा मिल जाए तो एक नौकरी खत्म हो जाए, कम काम तो कर ही लेंगे।
हाँ, तो साइकिल आप सोच रहे हैं, हाथी सोच रहे हैं? अगर आप बदलाव की बात पूछ रहे हैं इसलिए मैं पूछ
बदलाव तो जाएगा, फ़िलहाल तो साइकिल कोई विचार हो।
साइकिल पर जाओगे, ठीक है, ठीक है, साइकिल पर जा रहा।
हाँ।
मुझे ये बताइए ताऊ कि अच्छा चलिए कुछ नौजवान भी आ गए हैं, इनसे भी बात करते हैं। आगा थोड़ा आगे आ जाओ यार। <laughs> अरे नौजवानों की क्या नाम हुआ बेटा?
मेरा नाम सुभाष।
सुभाष। क्या करते हो सुभाष?
इंटर पास कर लिया है दो हज़ार इक्कीस में।
इंटर पास कर ली है 2021 में?
अभी तक जॉब ही नहीं लगी है।
नहीं तो 2021 में तो पास किए तीन साल हो गए।
हाँ।
तो अभी उसके बाद कुछ कॉलेज की भी पढ़ाई करी है, मतलब ग्रेजुएशन वगैरह?
नहीं, अभी कुछ नहीं किया है।
हम्म, पढ़ सोच रहे हो आगे पढ़ने के लिए?
हाँ, सोच रहे हैं।
लेकिन कहाँ अप्लाई कर रहे थे जॉब के लिए?
जॉब के लिए कई जगह अप्लाई किया है।
हम्म।
और तुम्हारे अग्निवीर में भी देखा था, अग्निवीर में अब की बार हमारा फॉर्म ही नहीं गिरा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वैसे इक्कीस साल बता रहे हैं, साढ़े सत्रह से इक्कीस, लेकिन हम अभी इक्कीस के नहीं हुए और हमारा फॉर्म नहीं डला है।
तो आपको डर है कि उम्र भी निकल जाएगी। अच्छा, ये जो अग्निवीर आया है उसको लेकर भी बड़े विरोध प्रदर्शन हुए थे, आपका उस पर क्या कहना है?
बिल्कुल बेकार है,
हम्म, चार साल से आप खुश नहीं हैं।
कुछ नहीं है बिल्कुल भी।
तो ये बताओ कि आ, और ये जो दूसरा इनका स्कीम है अग्निवीर के अलावा, मतलब ये जो पुलिस की भर्तियां उनहत्तर हज़ार खुलने वाली थी, जिस पर फॉर्म आपने फॉर्म भरा था, एग्ज़ाम दिया, और फिर क्या हुआ?
हाँ, फॉर्म भरा था हमने, एग्ज़ाम दिया, फिर क्या भर्ती रद्द हो गई।
पेपर लीक हो गए।
हाँ, पेपर लीक हो गया।
हम्म।
वैसे कह रहे थे बहुत कड़क है, पेपर लीक नहीं हो सकता है, योगी जी का राज है, फिर भी पेपर लीक हो गया और हमारे पैसे गए, हम भाड़े से गए, एक दिन ख़राब हुआ हमारा।
हम्म। हम्म। लखनऊ गए थे, कहाँ गए थे?
नहीं, सेंटर तो पास में ही था, लेकिन तब भी हाँ, पूरा दिन ख़राब हो गया।
अच्छा, फिर भी आने जाने का तो खर्चा होता ही है। हाँ। हम्म। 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 मोदी जी ने तो कहा था मैं साल की दो करोड़ रोजगार दूंगा नौजवानों को, नहीं मिल रही है आपको?
नहीं मिली है। मेरे पूरे गांव में बच्चा नहीं लगा है तीन साल से एक भी।
तो सुभाष, तुमने अगर इंटर अपनी इक्कीस में ख़त्म करी तो मैं मान के चल रहा हूँ ये तुम्हारा पहली बार तुम लोकसभा में वोट करने वाले हो, हैं? लोकसभा में पहली बार करने वाले हो वोट, है ना?
हाँ हाँ हाँ, पहली बार करने वाला हूँ।
तो ये बताइए, मुबारक हो, लोकसभा के इस महापर्व में आपका स्वागत है, लोकतंत्र के इस महापर्व में। ये बताइए वोट कहाँ कर रहे हैं पहली बार?
वोट पहली बार कम करेंगे साइकिल पर।
साइकिल पर कर रहे हैं।
साइकिल पर करेंगे।
आप बताइए, यहाँ जो भाई बहुत बड़े जाट किसानों के नेता माने जाते हैं, युवा नेता हैं, आपकी तरह युवा नेता हैं, जयंत चौधरी जी, उनको तो चौधरी चरण सिंह का अक्स नज़र आ गया था मोदी जी में। आप उधर नहीं जाएंगे उनके साथ अब बीजेपी?
नहीं, मैं हम अखिलेश के साथ ही जाएंगे।
नहीं।
उन्होंने वैकेंसी निकाली और बहुत अच्छी वैकेंसी निकली थी उनकी यूपी पुलिस की।
हम्म। तो आपको उम्मीद है इस बार नौकरियां मिल जाएंगी?
हाँ, अगर सरकार बदलती है तो नौकरी पक्की मिल जाएगी।
ठीक है। आप ये बताइए, ये जो चौधरी चरण सिंह जी का अक्स नज़र आया था मोदी जी में जयंत जी को, आप तो खैर देखिए बहुत पहले से यहाँ पर आरएलडी पार्टी के साथ रहे हैं, तो ये बताइए उस बात की आप लोगों को कितनी खुशी या नाराज़गी थी कि अब वो बोले कि चौधरी चरण सिंह जी का अक्स नज़र आ गया उनको मोदी?
जा मैं बताऊँ अक्स नज़र आया जिस दिन लाठी पड़ी उन पे बूलगढ़ी कांड में।
हम्म। वो तो आप ही के ज़िले में पड़ी है लाठी।
पड़ी है कि ना पड़ी?
हाँ जी।
जब उन्हें अक्स क्यों नहीं नज़र आया?
हम्म।
जब लाठी पड़ रही है, प्रशासन लाठी दे रहा है, कोई वो बच्चे तो थे नहीं।
हम्म। हम्म।
जब कहाँ वो अक्स?
हम्म।
अब उन्हें अक्स बड़ी जल्दी दिखाई देगा एक लालच में।
हम्म। हम्म।
भाई पद की गरिमा के लिए एक लालच में तो गए वो।
हम्म। हम्म। तो ये बताइए, चौधरी चरण सिंह जी जिनको मतलब सिर्फ जाट किसान नहीं, किसान देश भर के अपना नेता मानते हैं, उनको जब वो बोले कि भाई हमने तो ये दे दिया, क्या कहते हैं, भारत रत्न, तो है ना, तो भारत रत्न के नाम से कितनी आप लोगों में खुशी या नाराज़गी थी?
किसान नेता थे।
वो तो खुशी है, पर लेकिन सरकार से पसंद नहीं है चौधरी समाज।
हाँ जी। तो उसके एवज में आप कह रहे हो कि गठबंधन करने की कोई ज़रूरत नहीं थी।
नहीं थी गठबंधन की कोई ज़रूरत नहीं। और ये मोदी सरकार में शिक्षा पर कोई ज़ोर नहीं है बिल्कुल, बच्चे वैसे ही घूम रहे हैं।
हम्म। हम्म।
सबसे ज़्यादा तो प्राइवेट स्कूलों को मान्यता दे रखी है, वहाँ उल्टी सीधी फीस ले रहे हैं, कमज़ोर वर्ग है, फीस दे नहीं पाता है।
हम्म।
सरकारी में मतलब मास्टर जो टीचर हैं वो बैठे तनख्वाह ले रहे हैं,
शिक्षा में ध्यान बहुत कम है। शिक्षा में तो सबसे ज़्यादा ज़ीरो क्लास में।
हम्म।
शिक्षा में तो कोई कैडर बढ़ा नहीं, कोई
प्राइवेट वालों को दे रही है।
हम्म।
शिक्षा में कोई ज़ोर ही नहीं, कोई नीति नहीं।
हम अभी हाथरस ज़िले के गांव Kunwarpur में थे, हैं, और ये मुख्य रूप से एक चौधरी समाज या जाट समाज बाहुल गांव है। चौधरी समाज के कई किसानों से बात हुई, आपने सुना नाराज़गी तो काफ़ी है सरकार से, लगभग सभी की नाराज़गी थी, लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना था कि भाई मजबूरी है, चौधरी साहब क्योंकि भाजपा के साथ चले गए हैं तो हम कमल पर देंगे, लेकिन ज़्यादातर लोग ये कह रहे हैं कि कमल पर नहीं दे पाएंगे। किसान बहुत परेशान है, आवारा पशुओं से बहुत परेशान है, शिक्षा का स्तर जो सरकारी स्कूलों का गिर रहा है उससे परेशान है, और साथ में रोज़गार के सवालों पर भी बहुत परेशान है। किसान नौजवान की एक बड़ा मुद्दा जो बढ़ती महंगाई, आवारा पशु, रेट ना मिलना फसलों का और रोज़गार, क्या यही मुद्दे रहेंगे इस चुनाव के? जितना हम पश्चिम यूपी अभी तक घूमे हैं, ये ज़रूर लग रहा है कि इस बार चुनाव धर्म या जाति से ज़्यादा इन मूलभूत सुविधाओं पर और इन मूलभूत मुद्दों पर होने वाला है। जुड़े रहे CCA के साथ, आगे भी उत्तर प्रदेश का चुनाव आप तक हमारे थ्रू पहुंचता रहेगा। धन्यवाद।